Hello BSc first year student, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे B.Sc 1st year botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है Microbiology एंड plant pathology. दोस्तों, इस सेमेस्टर में आज हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, yellow vein mosaic of bhindi, भिंडी का पीला सीरा मोज़ेक डिजीज़। और ये टॉपिक आता है आपके plant pathology के अंदर। तो आज हम इस टॉपिक को काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। plant pathology से कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो एग्जाम पेपर में पूछे जाते हैं, जैसे mosaic disease of cucumber, little leaf of brinjal, citrus canker disease या yellow vein mosaic of bhindi. कई सारे टॉपिक हैं जो कि plant pathology से पूछे जाते हैं दो नंबर या साढ़े तीन नंबर में, उन्हीं टॉपिक्स में कवर कर रहा हूँ। तो यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। और यदि आप B.Sc 1st year के स्टूडेंट हैं जो कि रिसेंटली 2021 के अकॉर्डिंग जो नया सिलेबस लॉन्च हुआ है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो भी आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको हिंदी में वो सारे टॉपिक्स क्लियर किए जाएंगे। चलिए डिस्कस करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए, yellow vein mosaic of bhindi. Bharat में भिंडी उगाने वाले सभी क्षेत्रों में व्यापक रूप से पाए जाने वाला यह डिजीज़ 1940 में सबसे पहले सर्वप्रथम महाराष्ट्र में उप्पल एवं साथियों द्वारा देखा गया था। यह भिंडी में अत्यधिक हानिकारक रोग, हार्मफुल डिजीज़ होता है। लक्षण की बात करते हैं, यानी कि इस डिजीज़ को आप कैसे पहचानोगे कि ये भिंडी में हो चुका है, क्या लक्षण है, क्या सिम्टम्स है। तो यह डिजीज़ मुख्य रूप से पत्तियों पर होता है। ये टारगेट करता है लीफ को, जिसमें वेन क्लियरिंग हो जाता है। जैसे लीफ के अंदर बेसिकली होता क्या है कि उनमें जो क्लोरोफिल होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो पत्तियां पीली दिखाई पड़ने लगती हैं। तो इसमें क्लोरोसिस और वेन क्लियरिंग हो जाता है, राइट, जिसमें शिराएं वेन क्लियरिंग हो जाती है तथा इसमें पर्णहरिम यानी जो पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, वो डैमेज हो जाता है। क्लोरोफिल ग्रीन कलर का होता है, लेकिन जब इसमें क्लोरोसिस हो जाता है तो वो येलो कलर का दिखाई देने लगता है, ठीक। तो इस तरह से जो पत्तियां हैं वो पूरी पीली कलर में दिखाई देने लग जाती है, राइट। शिराएं वेन्स एंड वेनलेट्स मोटी हो जाती हैं, चमकीली तथा पीली पड़ जाती हैं, जिससे कि शिराओं का जो जाल है वो पूरी तरह से स्पष्ट क्लियर दिखाई देता है। कभी-कभी पूरी पत्ती पीली हो जाती है और पौधा जो है वो ड्वार्फ बोना रह जाता है तथा नई पत्तियां भी पीली एवं छोटी हो जाती हैं। गर्मी के मौसम में जो जिस, जिस समय बारिश होती है, वर्षा से इस रोग का जो फैलाव है, इस रो-, ये जो डिजीज़ है इसका बहुत तेज़ी से फैलाव होता है। ये जल्दी से एक जो एक प्लांट से दूसरे प्लांट में डिजीज़ बहुत जल्दी से उसका ट्रांसमिशन होता है। किस समय में? जिस समय गर्मी के मौसम में जब बारिश आती है उस समय। रोगी पौधे पर भिंडियाँ छोटी, पीली, विकृत तथा कम होती हैं। यानी जिस प्लांट पर ये डिजीज़ हो जाता है उसमें जो भिंडी है वो बहुत छोटी दिखाई पड़ती हैं, येलो कलर की दिखाई पड़ती हैं, डैमेज दिखाई पड़ती हैं, राइट।
शीघ्र प्रकोप होने पर पूरी फसल तक नष्ट हो जा सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई किसान है और उसने भिंडी की फसल को इनिशियली बहुत जल्द लगाया, अगर उसी समय ये रोग स्टार्ट हो गया, अगर ये इसका जो पैथोजन है उसने तुरंत अटैक कर दिया, तो एंड तक जाते जाते उस फसल पे जो फ्रूट्स जिसके लिए फसल उगाया गया था वो चीज़ भी उसे नहीं मिल पाएगी। तो इतना ज़्यादा घातांक रोग ये होता है इस फसल के लिए, तो इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। लौकी, तोरई एवं तरबूज पर भी इस वायरस का संक्रमण हो सकता है। तो ये डायग्राम आप एग्जाम पेपर में बना सकते हैं इस डिजीज़ को शो करने के लिए। इसमें आप जो पत्तियां हैं वो येलो कलर की दिखा सकते हैं। Symptoms of yellow vein mosaic of bhindi. इसमें आपको लीफ को बीच-बीच में थोड़ी-थोड़ी जगह पर ग्रीन और थोड़ी-थोड़ी जगह पर आप येलो दिखा सकते हैं। प्रसार यानी ट्रांसमिशन, इस वायरस का जो प्रकृति में जो प्रसार होता है, यानी कि एक प्लांट से ये दूसरे प्लांट पर कैसे ट्रांसमिट होता है, तो एक सफ़ेद मक्खी होती है जिसकी वजह से ये ट्रांसमिट होता है। झा एवं मिश्रा उन्नीस सौ पचानवे में इन्होंने पाया कि भिंडी लीफ हॉपर द्वारा यह रोग नहीं फैलता। जो लीफ हॉपर्स होते हैं उनके द्वारा तो ये रोग नहीं फैलता, राइट। कुछ वीड्स जैसे फॉर एग्जांपल क्रोटोन, स्पेर्सिफ्लोरा या मालवेस्ट्रम या ट्राइकैप्सिडेटम या एग्रेटम, ये कुछ ऐसे वीड्स होते हैं, ये संक्रमण के प्रथम सोर्स का कार्य करते हैं। इसको कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं, one of the most important point, इसको कैसे नियंत्रण किया जा सकता है। तो जो वीड्स होते हैं, खरपतवार होते हैं, उनको डैमेज कर दीजिए, उनको नष्ट कर दीजिए और जला दीजिए। लक्षण दिखाई देते ही भिंडी के प्रभावित, यानी इस डिजीज़ से जो प्रभावित जो पौधे होते हैं उनको जला देना चाहिए। सफ़ेद मक्खी से फसल सुरक्षा 0.3% ऑफ फेलिडोल आदि इंसेक्टिसाइड का छिड़काव करके आप उससे बच सकते हैं, क्योंकि सफ़ेद मक्खी ही होती है जो कि एक पौधे से दूसरे पौधे पर ये इसका रोग का ट्रांसमिशन करती है, एक कैरियर की तरह काम करती है, जिससे एक स्वस्थ पौधा होता है और एक डिजीज़ से ग्रस्त पौधा होता है। तो डिजीज़ से ग्रस्त पौधे से स्वस्थ पौधे तक ट्रांसमिशन ये मक्खी करती है, तो इस मक्खी को भी डैमेज करना ज़रूरी है। तो इंसेक्टिसाइड यूज़ करके इससे बचाव कर सकते हैं। पूसा सावनी की एक किस्म होती है, वैरायटी होती है जो कि रोग रोधिता दर्शाती है, तो उस तरह की आप उसको उगा सकते हैं, उस वैरायटी को आप लोग उगाएं तो ज़्यादा बेटर होगा। तो ये हमने आज डिस्कस किया yellow vein mosaic of bhindi. Next video के अंदर दोस्तों हम डिस्कस करेंगे citrus canker disease. Thank you so much watching this video. अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।